शिरिफ 4 गंट में आप कैसे सभी पढ़कर का कीरा को सफया कर सकते हैं हाँ दोस्तों आप कैसे 4 गंट का अंदर अंदर किसी भी कीरा को आपना खेतों से पूरा नामो निशान मीटा सकते हैं हम यह अपना तजरुबा और आपना जो पैक्टिकल जो इस्तेमाल करके ही आपको इस इंफर्मेशन का बात करते हैं आप सिरिफ वीडियो को चार मिनिट देखो देखने का बाद आप जो खेती करते हैं उस खेती में आप इसका इस्तेमाल कीजिए और चार घंटा बाद फिर आके वीडियो को रिपलाई करके आप कॉमेट में बताएं आपको सौ परसे सठीक हाँ यह हम दाबा के साथ कह सकते हैं आप चार घंटा का अंदार आपना खेतों से किसी भी कीरा को जर से हटा सकते हैं उसके लिए आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा कैसे इंसेक्टिसाइड का कॉम्बिनिशन कर सकते हैं कैसे आप इंसेक्टिसाइड को यूज कर सकते हैं कैसे आप इंसेक्टिसाइड को आच्छे से घोल बनाते हैं और कैसे आप आच्छा टेक्निक को इस्तेमाल करके आप आच्छा रिजाल पा सकते हैं तो चलिए हम जानत कैसे आप आपना खेतों में इंसेक्टिसाइट को इस्तेमाल कर सकते हैं यह है घाड़ा कंपाने का काइट इंसेक्टिसाइट जिसमें कॉंटेंट आता है इंड्योक्सकाड 14.5% और एसेटम प्राइड आता है 7.7 www.ac formulation में यह दो ही कॉंटेक्ट इंसेक्टिसाइट है आपको जो कॉंबिनेशन के लिए बोल रहा हूं वो भी आपका इसेटमा प्राइड ही है वो प्राइड प्राइड में है जो आता है इसेटमा प्राइड 20% इसी फॉर्म में उसको आप इसके साथ और भी 10 ग्राम का कॉंबिनेशन बना के अच्छा से घोल बना के आप अगर इस्तेमाल करते हैं तो आपको चार घंटा का अंदर किसी भी कीठों वो संपरक में आके वो जड़ से खतम हो जाएगा काइट इंसेक्टिशाइड का डोज लेना है 50 ml पर 20 लिटर पंप में और आपको एसी टम पराइड जो 10 ग्राम पर 20 लिटर पंप में अच्छा से घोल बना के सामकवाग छिरकाप कर देना है एसीटम पराइड ही देना है जो आपको पाउडर फर्म में आता है जैसे कि हम ल इसके साथ कॉंबिनेशन करके अच्छा से घोल बाना के आपको साम का वाक्त बढ़िया से छिरकाप कर देना है और आपका जो भी कीट है चार घंटा का अंदर आपका सफाया हो जाएगा आप जाएए अपना खेतों में इस्तिमाल कीजिए और उसका सत जनिए वीडियो को सब्सक्राब करें जाए हिन जाए भारत